हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। अभी मैं हूं राजवाड़े पर और राजवाड़ा तो बाहर से सब लोगों ने देखा हुआ है, अभी अपन अंदर से देखेंगे। अभी मैं जा रहा हूं अंदर, राजवाड़े के अंदर अपन राजवाड़े को पूरा निहारेंगे, उसका आर्किटेक्चर देखेंगे। राजवाड़े का नवीनीकरण किया जा रहा है, राजवाड़ा पूरा अंदर से नया बनाया जा रहा है और पब्लिक के लिए खोला गया है। तो अंदर से जाके पूरा राजवाड़ा मैं आपको दिखाऊंगा। अभी अपन राजवाड़े के अंदर पूरे बाड़े में खड़े हैं। ये अंदर का व्यू है, सामने बिल्डिंग है, राइट हैंड पे बिल्डिंग है, लेफ्ट हैंड पे, और ये सामने आप देख रहे हैं पीछे का पोर्शन है राजवाड़े का। इसके अंदर भी बालकनी देखेंगे, फर्स्ट फ्लोर सेकंड फ्लोर दोनों जगह जाएंगे। अपन स्टार्ट करते हैं सामने अंदर जो बालकनी है मेन राजवाड़े की, उसको निहारेंगे पहले। फर्स्ट फ्लोर पे देखेंगे और फर्स्ट फ्लोर से बाहर राजवाड़ा चौक का व्यू देखेंगे। सामने की ये जो बिल्डिंग आप देख रहे हैं, यहाँ पे लकड़ी की बहुत अच्छी कारीगरी की गई है, ये भी आप देखेंगे। अभी अपन चलते हैं सामने, ये जो अंदर का बालकनी है इसको पूरा देखते हैं। ये जो सामने व्हाइट कलर की बिल्डिंग देख रहे हैं, ये भी अभी पूरी डेवलप की गई है। इस खूबसूरत से राजवाड़े की जो मेन बिल्डिंग है उसके पीछे का व्यू मैं आपको दिखाऊंगा ऊपर चढ़ के। फर्स्ट फ्लोर अपन चढ़ते हैं और उसकी बालकनी से पूरा राजवाड़ा के चौराहे को, राजवाड़ा चौक को पूरा निहारेंगे। अभी अपन फर्स्ट फ्लोर चढ़ चुके हैं और यहाँ पे बहुत सारी विंडोज बनी हुई है, बहुत सारी विंडो है जहाँ से पूरा राजवाड़े के बाहर का व्यू दिखता है। जो रोड है, जो मेन रोड है राजवाड़े की, वहां से दिखेंगे, देखेंगे अपन। और सामने जो गार्डन है जहाँ पे अहिल्या माता की जो मूर्ति है, प्रतिमा है, उसका भी खूबसूरत नज़ारा दिखता है। ये अंदर का व्यू है। होलकर शासन टाइम में जैसा राजवाड़ा बना था वो राजवाड़ा है ये। पूरी कारीगरी होलकर शासन के टाइम पे जो की गई थी ये आपको देखने को मिल रही है। ये देखिए, ये रास्ता ऊपर का फर्स्ट फ्लोर का है। यहाँ से बाहर का जो मेन गेट है, जो मेन डोर है राजवाड़े का, वो पूरा दिखता है। यहाँ से आना जाना होता है और यहाँ पे बहुत सारी छोटी छोटी विंडोज बनी हुई है जहाँ से बाहर का रास्ता बहुत अच्छा दिखता है। बहुत ही शानदार कारीगरी है जो राजवाड़े का जो कारीगरी है उस टाइम पे जो होलकर शासन टाइम पे हुई थी वो बहुत ही खूबसूरत है। आप अंदर जाके जरूर देखें राजवाड़ा। ये देखिए, ये सामने राजवाड़े का व्यू है। ये पूरा राजवाड़ा आपको दिख रहा है, राजवाड़ा चौक आपको दिख रहा है।
सेकंड फ्लोर से तो और अच्छा दिखता है। अपन सेकंड फ्लोर पे भी जाएंगे। सेकंड फ्लोर से मैं आपको राजवाड़े के बाहर का व्यू दिखाऊंगा, मेन रोड का। ये राजवाड़े चौक, ये सामने आप देखेंगे, ये सामने है राजवाड़े का गार्डन, जहाँ पे अहिल्या माता की मूर्ति लगी है, प्रतिमा है वहाँ पे अहिल्या माता जी की। यहाँ से आना जाना लोगों का रोज होता है। इंदौर में जो लोग रहते हैं वो राजवाड़ा चौक रेगुलर ही जाते हैं, वहाँ से आते जाते हैं। तो ये इसका मनमोहक नज़ारा आपको देखने को मिलेगा। राजवाड़े के अंदर आप ज़रूर जाएं। सुबह ग्यारह बजे से शाम को पाँच बजे तक राजवाड़ा खुलता है पब्लिक के लिए अंदर देखने के लिए। ये विंडोज़ है, छोटी छोटी खिड़कियां हैं जो होलकर के टाइम पे बनी हुई थी, जो होलकर स्टेट के टाइम पे जो खिड़कियां बनी थी, वहाँ से अंदर झांक के आप पूरा राजवाड़ा चौक देखते हैं। अब अपन चल रहे हैं सेकंड फ्लोर पे। ये सेकंड फ्लोर पे जाने का रास्ता है। सेकंड फ्लोर पे जाके अब अपन राजवाड़ा चौक को फिर बाहर से निहारेंगे। सेकंड फ्लोर में तो बहुत अच्छी लॉबी बनी हुई है, एक बहुत अच्छी विंडो बनी है, गैलरी बहुत बड़ी है यहाँ पे। यहाँ से राजवाड़ा चौराहा लार्जर देन लाइफ दिखता है। अब अपन आ चुके हैं सेकंड फ्लोर पे। अभी सेकंड फ्लोर का काम चल रहा है, आप देखेंगे यहाँ पे बहुत सारा काम चल रहा है विंडो का। तो यहाँ का नवीनीकरण किया जा रहा है। अप्रैल दो हज़ार तेईस का ये महीना है और बहुत सारा नवीनीकरण हो चुका है, हो रहा है, और आगे जाके ये राजवाड़ा और बहुत बेहतरीन बन जाएगा। ये राजवाड़े की मेन गैलरी है, और भी बड़ी गैलरी आगे दिखेगी आपको। ये, ये गैलरी आप देखेंगे बहुत ही शानदार गैलरी है सेकंड फ्लोर पे। और यहाँ से राजवाड़ा तो बहुत ही खूबसूरत दिखता है। इतना बड़ा व्यू राजवाड़े का दिखेगा। सामने वो आईसीआईसीआई बैंक का बिल्डिंग है, ये राजवाड़ा चौक है, सामने गार्डन दिखेगा। बहुत ही शानदार खूबसूरत नज़ारा आपको सेकंड फ्लोर से देखने को मिलेगा। राजवाड़ा बाहर से तो सब लोग ही देखते हैं, रोज देखते हैं, पर अंदर से बाहर देखना, अंदर से राजवाड़े को देखना और अंदर की जो फर्स्ट फ्लोर सेकंड फ्लोर से राजवाड़ा चौक को निहारना, वो अपने आप में एक बहुत ही खूबसूरत एक्सपीरियंस है। आप ज़रूर करें। इंदौर में आप रहते हैं तो जाएं, और इंदौर के जो बाहर वाले हैं वो भी इंदौर आए तो इंदौर के राजवाड़े को अंदर से ज़रूर निहारें। सेल्फी पॉइंट है बहुत शानदार। यहाँ गैलरी में बैठ के आप फ़ोटो खिंचा सकते हैं, वीडियो बना सकते हैं, यहाँ का पूरा फ़ोटो ले सकते हैं, सेल्फी खींच सकते हैं, अपने परिवार के साथ बैठ सकते हैं। अब अपन चल रहे हैं वापस फर्स्ट फ्लोर पे। फर्स्ट फ्लोर से वापस ग्राउंड फ्लोर पे जाएंगे और आसपास की बिल्डिंग को देखेंगे। आसपास की बिल्डिंग भी बहुत खूबसूरत बनी है। सामने गणेश जी का मंदिर है और मल्हारी मार्तंड का जो प्राचीन मंदिर है उसको जाने का रास्ता है, वो भी अपन देखेंगे।
अब ये सामने जो आपको मेन गेट दिख रहा है, ये जो बड़ा सा खूबसूरत सा लकड़ी का जो दरवाज़ा है, इसका मेन द्वार है और इसी के नीचे टिकट काउंटर भी है, वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये सामने नीचे देखेंगे आप, ये देखिए, ये अंदर जाने का रास्ता है और राइट हैंड पे ये टिकट विंडो बनी हुई है। बीस रुपए का टिकट है अंदर जाने का, ज़रूर खरीदें, खरीद के ही जाएं। बीस रुपये पर पर्सन के हिसाब से टिकट लगता है। सुबह ग्यारह से पाँच बजे तक ये खुला हुआ है। ये टिकट खरीद के आप अंदर जा सकते हैं और पूरी बिल्डिंग को देख सकते हैं। ये देखिए, फर्स्ट फ्लोर से ही राजवाड़े का जो मेन गेट है और जो राजवाड़ा चौराहा है उसका खूबसूरत नज़ारा दिखता है। यहीं से ही जाने का रास्ता है। ये फर्स्ट फ्लोर की गैलरी से ही मैं पूरा इस नज़ारे को देख पा रहा हूँ और सामने का जो व्यू है वो भी बहुत अच्छा दिखता है। यहाँ का आर्किटेक्चर बहुत अच्छा है। ये देखिए, एक विंडो से दूसरी विंडो में भी आप ताक झाँक कर सकते हैं। अब अपन चल रहे हैं नीचे ग्राउंड फ्लोर पे। ग्राउंड फ्लोर से दूसरी बिल्डिंगों को भी निहारेंगे। अभी अपन चलेंगे पास वाली बिल्डिंग में। यहाँ पे लकड़ी की कारीगरी बहुत अच्छी की गई है। वाइट बिल्डिंग जो है वहाँ पे लकड़ी का बहुत अच्छा फिक्चर, आर्किटेक्चर बहुत अच्छा किया गया है, वो अपन देखते हैं। अंदर चलते हैं। अंदर रूम बना हुआ है, अंदर होलकर माता जी का रूम बना हुआ है, वो अपन देखेंगे। ये लकड़ी के कॉलम बने हुए हैं खूबसूरत से, आज भी बड़े फ्रेश दिखते हैं एकदम। अब देखेंगे यहाँ पे जो लाइटिंग सिस्टम है वो भी बहुत पुराना है। जो स्विच बोर्ड लगे हुए हैं, जो लाइट लगी हुई है वो भी होलकर टाइम की लगी हुई है और वो भी एक बहुत यूनिक है देखने में। ये देखिए स्विच बोर्ड आप देखेंगे, स्विच बोर्ड भी बहुत पुराने हैं, उनको वापस से रीइंस्टॉल किया गया है। लाइटिंग पूरी नई की गई है, बट जो पुराना जो लाइटिंग सिस्टम है उसको आज भी ज़िंदा रखा गया है। ये देखिए, ये आने जाने की गैलरी है, आने जाने का रास्ता है। ये अंदर रूम हुआ करता था पहले माता जी का। ये बड़ा सा रूम है, अंदर फर्स्ट फ्लोर पे जाने का रास्ता भी है यहाँ से। यहाँ पे लकड़ी की कारीगरी बड़ी अच्छी की गई है। जो ऊपर जाने की सीढ़ियाँ हैं वो भी लकड़ी से बनाई गई हैं। ये ऊपर जाने का रास्ता है सीढ़ियों से। ये पूरा रूम है। अब इससे अपन बाहर निकलते हैं और सामने वाली बिल्डिंग में चलेंगे। ये अब मैं सामने वाली बिल्डिंग से अब सामने का व्यू दिखाता हूँ। ये अंदर राजवाड़े के मेन बिल्डिंग का व्यू है, बड़ा ही खूबसूरत व्यू है। अब ये वाली बिल्डिंग है, इसमें पूरा मार्बल, स्टोन और रॉक का काम किया गया है। बड़े-बड़े गुंबज, बड़े-बड़े कॉलम इसके रॉक के बने हुए हैं, पत्थर के बने हुए हैं। यहाँ पे अंदर गणेश जी का मंदिर है, वो भी अपन देखेंगे। और मल्हारी मार्तंड का जो प्राचीन मंदिर है उसके जाने का रास्ता है, वो भी अपन देखेंगे।
जाने का रास्ता वैसे बंद है, उसका रास्ता बाहर से खुलता है, वो अपन बाहर से मैं आपको मल्हारी मार्तंड मंदिर दिखाऊंगा। दूसरे पोर्शन, जो इसका दूसरा पोर्शन है राजवाड़े का अंदर से, वो भी खुला है लोगों के लिए, वो मैं आपको दिखाऊंगा। वो भी पाँच बजे तक खुला रहता है। और वहाँ पे गैलरी भी है, वहाँ पे एग्जीबिशन भी लगी है, जो पुराने प्राचीन होलकर के टाइम के जो यूटेंसिल्स, बर्तन और जो भी ऑर्नामेंट्स और जो भी ऑब्जेक्ट हैं वो भी आपको दिखाऊंगा। ये देखिए, ये मैं ऊपर ऊपर चढ़े अपन, और ये यहाँ से होलकर प्राचीन मल्हारी मार्तंड मंदिर जाने का रास्ता है, बट ये बंद है यहाँ से, अपन आपको दूसरी तरफ से दिखाएंगे। और यहाँ पे सामने गणेश जी का मंदिर भी है, प्राचीन गणेश जी का मंदिर है, और आज भी बहुत सारी मूर्तियाँ होलकर ज़माने के टाइम की यहाँ रखी हुई है, जिसको रीइंस्टॉल किया जा रहा है। ये आपको बहुत सारी प्राचीन मूर्तियाँ दिखेगी यहाँ पे। इन सबको लगाया जाएगा, वापस से स्थापित किया जाएगा। ये बहुत पुराना गणेश जी का मंदिर है। ये पहले होलकर के ज़माने का सभागृह था, यहाँ पे सभाएं चलती थी।
ये जो बिल्डिंग अभी मैंने दिखाई जहाँ पे गणेश जी का मंदिर था, उसके साइड से ही ऊपर जाने का रास्ता है ये। यहाँ से ऊपर जाते हैं और यहाँ पे होलकर के टाइम पे जब राजा थे उनकी सभाएं लगती थी, उनकी बैठक यहाँ थी। और इसी जगह से पास में ही मल्हारी मार्तंड मंदिर का नज़ारा भी दिखता है, बट वो यहाँ से बंद है। तो अपन बाय रोड, रोड से साइड से अपन जाएंगे और मल्हारी मार्तंड को भी देखेंगे। और यहाँ से पूरा नज़ारा बहुत खूबसूरत दिखता है। जो आर्किटेक्चर है होलकर के टाइम का, आज भी जवान है। सन उन्नीस सौ चौरासी में दंगों के टाइम पे ये राजवाड़ा पूरी तरह ध्वस्त हो गया था। इसे वापस से रिबिल्ड किया गया है। दो हज़ार छह में उषा राजे होलकर जी, इन्होंने वापस से इसे बनवाया और इसका वापस नवीनीकरण करवाया और उसे वापस खूबसूरत करवाया। अभी इसका काम और चल रहा है, जोरों शोरों से इसे और बनाया जा रहा है। अब अपन बाहर आ गए हैं, अब अपन आगे जाके मल्हारी मार्तंड मंदिर देखेंगे। ये बाहर जाने का रास्ता है जहाँ से खजूरी बाजार जाते हैं। उस रास्ते से होते हुए ये लेफ्ट हैंड पे मल्हारी मार्तंड मंदिर का द्वार आएगा। ये आ गया द्वार। यहाँ से मल्हारी मार्तंड मंदिर अपन जाएंगे। अंदर भी बहुत अच्छा बना हुआ है। यहाँ पे एक गैलरी भी है, यहाँ पे एग्जीबिशन है। ये जय मल्हार द्वार है। यहाँ से अंदर जाके अपन अंदर मंदिर भी देखेंगे, एग्जीबिशन सेंटर है अंदर, एग्जीबिशन भी देखेंगे। यहाँ से अंदर एंट्री लेने के बाद लेफ्ट में ही बड़ा सा खूबसूरत सा एक शिव जी का मंदिर है। ये अपन अंदर गए और यहाँ पे पेड़ों के किनारे एक बढ़िया सा खूबसूरत सा शिव जी का टेम्पल है। और फिर अंदर जाके जो कारीगरी है, जो लकड़ी का काम किया गया है, वो बहुत ही खूबसूरत है। जो कॉलम बने हुए हैं ये लकड़ी के बने हैं, होलकर के ज़माने के टाइम के, आज भी जवां हैं, आज भी खूबसूरत है। यहाँ पे होलकर फैमिलीज रहा करती थी। इस जगह पर बहुत सारी मूर्तियाँ, बहुत सारी वस्तुएं आपको प्राचीन काल की दिखेगी। होलकर जमाने के टाइम की बहुत सारी वस्तुएं यहाँ आपको देखने को मिलेगी। ऊपर फर्स्ट फ्लोर पे एग्जीबिशन सेंटर भी है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। होलकर जमाने के टाइम पे जो भी बर्तन, तलवारें और वेपन्स जो जो होते थे वो सब ऊपर एग्जीबिशन में रखे गए हैं। ये मंदिर के पास में जो पेड़ है ये भी बहुत प्राचीन है, बहुत पुराना है।
अभी एक थोड़े दिन पहले हमने वीडियो बनाई थी हेरिटेज पैलेसेस की, उसमें भी मैंने राजवाड़े को दर्शाया था अंदर से, और यहाँ के जो पंडित जी हैं उनका भी इंटरव्यू था उसमें, वो भी आप ज़रूर देखें। वो वीडियो के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डालूंगा। सन 1730 में बाजीराव पेशवा ने मल्हारराव होलकर को मालवा का सेनापति बनाया था और यहाँ की कमान सौंपी थी। और उसके पश्चात सन 1740 में जब बाजीराव पेशवा की मृत्यु हुई तो पूरे मालवा की सूबेदारी, पूरे मालवा का जो पूरा किला है और इसकी पूरी सूबेदारी और इसका पूरा राज शासन मल्हारराव होलकर को मिला था। सन 1761 में पानीपत युद्ध में मराठों की बहुत ही अपमानजनक हार हुई और उसका यह आघात मल्हारराव होलकर सह न सके और सन 1765 में उनकी मृत्यु हो गई। और उसके पश्चात अहिल्याबाई होलकर जो पुत्र वधू थी उनको इसका शासन मिला। और अहिल्याबाई होलकर जी बहुत ही धार्मिक महिला थी। उन्होंने महेश्वर को अपनी छावनी बनाई, महेश्वर को राजधानी बनाया मालवा की, और वो महेश्वर शिफ्ट हुई। अब हम विजिट करेंगे मल्हारी मंदिर। ये प्राचीन मंदिर है, इसको विजिट करेंगे। यहाँ पे जरूर आएं और यहाँ पे दर्शन का लाभ लें। ये अंदर प्राचीन मंदिर बना है, बहुत पुराना मंदिर है, अष्टधातु का बना हुआ और खूबसूरत तरीके से बनाया हुआ है। साइड में अहिल्या माता की मूर्ति है, वहाँ के भी दर्शन करें। यहाँ पे पीछे एक गार्डन भी है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। सामने शिवजी की बहुत बड़ी प्रतिमा है, वो भी बहुत बड़ी और विशाल है। ये यहाँ से बाहर गार्डन का व्यू दिखता है, अभी जाने की परमिशन बिल्कुल नहीं है यहाँ पे। ये अहिल्या माता जी की प्रतिमा है यहाँ पे।
ये यहाँ का मेन गार्डन है। सामने आप देखेंगे बहुत ही खूबसूरत सा गार्डन बना हुआ है। यहाँ पे जाने की किसी को परमिशन नहीं रहती है। यहाँ पे लाइब्रेरी बनी हुई है। जनरली यहाँ पे जो स्टूडेंट हैं उनकी लाइब्रेरी है और वही पास से आ जा सकते हैं। लकड़ी की खूबसूरत कारीगरी यहाँ पे करी गई है और वो आज भी पूरी तरह से जमा है, एकदम आज भी पूरी नई दिखती है। अब हम गैलरी देखेंगे। ऊपर जो एग्जीबिशन सेंटर है जहाँ पे होलकर के ज़माने के बहुत सारे जो वस्तुएं हैं, बर्तन हैं, वेपन्स हैं, उन सब की एग्जीबिशन ऊपर लगी है, वो अपन देखने जा रहे हैं। इसी जगह पे ही साइड में, लेफ्ट साइड में ही ये होलकर गैलरी है। ये जाने का रास्ता है, यहाँ की दस रुपये टिकट है। ये ऊपर जाने का रास्ता है। यहाँ से अपन फर्स्ट फ्लोर में जाके होलकर गैलरी देखेंगे। यहाँ पे प्राचीन काल की वस्तुएं मिलेगी आपको जो होलकर शासन में यूज की जाती थी। यहाँ पे उनके बारे में बहुत सारी इंफॉर्मेशन पढ़ने को मिलेगी आपको, उनके द्वारा यूज की गई वस्तुएं यहाँ पे मिलेगी।
जो एंटिक पीसेस उस टाइम पे यूज़ किए जाते थे, रखे जाते थे रूम्स में, वो सारे आपको यहाँ दिखेंगे। यहाँ पे आपको आ, डोली भी दिखाऊंगा मैं। आगे एक डोली है, जब शादी होती है तो जो डोली सजती है वो भी दिखेगी। फोटोग्राफ्स है, बर्तन है, बहुत सारे यूटेंसिल जो उस टाइम पे यूज़ किए जाते थे वो सब यहाँ पे दिखेंगे आपको। वेपन्स दिखेंगे, तोप के गोले, बंदूकें, उस टाइम की जो बंदूकें थी वो भी हैं यहाँ पे। इंदौर को सैनिक छावनी हमेशा बनाया था, चूँकि जो माताजी थी अपनी अहिल्या माताजी, उन्होंने अपनी जो स्टेट थी वो महेश्वर में स्थापित की थी, बट सैनिक छावनी इंदौर में ही थी हमेशा। यहाँ पे बहुत सारी इंफॉर्मेशन है पढ़ने के लिए, आप आके ज़रूर पढ़ें। यहाँ पे पूरा इतिहास आपको होलकर शासन का आपको मिलेगा। ये तलवारें रखी हैं, तोप के गोले हैं, पूरी चीज़ें हैं यहाँ पे। एग्जीबिशन के तौर पे सब संवारा गया है लोगों को देखने के लिए। ये तोप के गोले हैं, उस टाइम के बचे हुए तोप के गोले ये देखने को मिल रहे हैं आपको। अब हम देखेंगे वस्त्र बनाने की मशीन। ये वस्त्र बनाने की लकड़ी की बनी हुई मशीन है। पहले हाथ से कपड़े बुने जाते थे, वो ये मशीन है। होलकर शासन टाइम की ये मशीन है, यहाँ पे यूज़ की जाती थी। ये एग्जीबिशन में रखी गई है। अब आगे जाके अपने को डोली देखने को मिलेगी। जब शादी होती है जो डोली सज के जाती है वो अपन देखेंगे। अब ये सामने आप जो देख रहे हैं ये डोली है। आसपास बहुत सारी पिक्चर्स लगी हुई है दीवारों पर। होलकर्स के टाइम पर जब जो भी एक्टिविटीज़ हुई थी उसकी पूरी पिक्चर्स यहाँ पे मौजूद हैं, वो भी आप देखें। ये एंटिक डोली बनी है। गेट था, बंद चालू करने का ये गेट था, यहाँ पे कांच भी लगा हुआ था, अंदर बैठ के बंद भी किया जा सकता है। और भी बहुत सारी खूबसूरत सी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी जब आप एग्जीबिशन देखने आएंगे। ये सामने देखिए, ये है पालकी। ये पालकी है, प्राचीन पालकी होलकर के ज़माने की। ऐसी और भी बहुत सारी खूबसूरत चीज़ें हैं यहाँ पे। अब अपन वापस नीचे चलते हैं।
तो ये है राजवाड़ा, मैंने आपको बहुत ही खूबसूरती के साथ अंदर से आपको दिखाया। बाहर से तो सब लोग देखते हैं, अंदर से राजवाड़ा को निहारिए। आइए इंदौर।